हाथ, पैर, कमर दर्द, घुटनों का दर्द, मांसपेशियों का दर्द, ऐंठन, सूजन जड़ से खत्म हो जाएगा। शरीर में यानी कि हड्डियों में अगर कैल्शियम की कमी है, आती है घुटनों से कटकट की आवाज़, तो दोस्तों कैल्शियम की कमी पूरी हो जाएगी। आपके शरीर में इतनी चुस्ती फुर्ती आएगा कि आप भी दंग रह जाओगे। तो नुस्खा तैयार करने के लिए आपको बस इस तरीके से ये जो मिल्क मैं आपको दिखा रही हूँ वीडियो में, ये बनाना होगा। ये जो मिल्क होता है ना, इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम विटामिन होते हैं, जो कि आपकी हड्डियों में कैल्शियम की कमी को पूरा करेगा और साथ ही साथ घुटने के दर्द को भी ख़त्म करेगा। तो दूध तैयार करने के लिए आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको लेना है काली मिर्च। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ब्लैक पेपर लिया है। ये जो काली मिर्च होती है ये दर्द को खींचने में यानी कि दर्द निवारण होती है। ये काली मिर्च दर्द को खींचने में बहुत तेज़ी से मदद करती है, साथ ही साथ हमारे नसों में ब्लड का संचार तेज करती है। दोस्तों अगर हमारी नस नाड़ियाँ स्वस्थ रहेंगी, उनमें कोई ब्लॉकेज नहीं आएगा, तो हमारे पूरे शरीर में कहीं पर भी ना तो दर्द होगा, ना ही सूजन होगी, ना ही आपको गठिया की प्रॉब्लम होगी। तो आप बस इस नुस्खे को इस्तेमाल करिए और दर्दों को ख़त्म करिए। यहाँ पे मैंने क्या किया है, छः से सात काली मिर्च ले ली है और आप लोग समझते हैं सर्दियों का मौसम चल रहा है, तो इस मौसम में छः सात काली मिर्च बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेंगी। तो आप छः सात काली मिर्च ले लीजिए, इसका यानी कि इसको कूट लीजिए दरदरा, और कूटने के बाद में आप भगोने में डाल दीजिए और उसके बाद में आप इसमें डाल दीजिए दूध। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने करीबन एक कप भर करके दूध डाल दिया है। और अब इसके बाद में हम इसमें अगली जो सामग्री डालेंगे ये है दोस्तों अदरक यानी कि जिंजर। ये जो अदरक होता है इसमें भी कैल्शियम, आयरन, विटामिन, फास्फोरस, ठीक है ना, भरपूर मात्रा में होता है और ये दर्द निवारण होता है। हमारी नस नाड़ियों को क्लीन करेगा, ब्लॉकेज खत्म करेगा, ब्लड का संचार तेज करेगा और दर्द को जड़ से खींच लेगा। तो आप क्या करें, दो इंच का टुकड़ा लीजिए अदरक का, इसको कूट लीजिए या फिर ग्रेट कर लीजिए और कूट करके आप क्या करें, इस दूध में डाल दीजिए। यहाँ पे मैंने क्या किया था, जो भगोना था दूध का, इसको मैंने गैस पर रख दिया है और जब दूध में एक उबाल आ जाए तभी आप अदरक को कूट करके डालें। अदरवाइज क्या होगा, आप पहले ही अदरक को डाल देंगे तो दूध फट भी सकता है। तो जब एक दूध में उबाल आ जाए उसके बाद ही आप इसमें अदरक डालें, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अदरक को कूट करके डाल दिया है। अब आप क्या करें, इस दूध को करीबन तीन से चार उबाल लाएं इसमें और तीन चार उबाल लाने के बाद में आप फिर क्या करें, मात्र इसे आधा मिनट के लिए धीमी आंच पर पका लें। धीमी आंच पर मैं इसलिए बता रही हूँ, जो इसमें काली मिर्च डाली है, जो अदरक डाला है, इसका सारा अर्क यानी इसका सारा पोषक तत्व तो हमें इस दूध में मिल सके। दोस्तों बहुत बेहतरीन नुस्खा है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दूध को मैंने उबाल लिया है करीबन आधा मिनट के लिए धीमी आंच पर। अब हम क्या करेंगे, इसको गर्मा गर्म छान लेंगे।
ये देखिए, मैं इसको कप में छान रही हूँ। दोस्तों, एक आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना। इससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन यानी कि उसकी सूचना मात्र एक सेकंड में आपको मिल जाएगी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो दूध है बनकर के तैयार हो चुका है, ये ड्रिंक बनकर के तैयार हो चुका है। अब इसको आप मीठा करने के लिए आप इसमें क्या डालेंगे, मिश्री डाल सकते हैं, गुड़ डाल सकते हो, ठीक है ना, गुड़ या मिश्री। चीनी का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। मिश्री भी दर्द को खींचती है। अगर आपको डायबिटीज है यानी कि शुगर है तो आप इसमें कुछ भी मीठा ना डालें, ऐसे ही इस ड्रिंक को पी जाएं, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, और हाँ मिश्री आपको कौन सा लेना है, धागे वाली। जो मिश्री मार्केट में इस तरीके से यानी कि वो टुकड़ों में मिलती है ना, उसमें ना लें, इस तरीके से बेला टाइप में, डेली टाइप में आप ये मिश्री लीजिए धागे वाली और इसी को आप यूज करिए। तो मैंने मिश्री का पाउडर पहले से ही बना करके यानी कि कूट करके रखा है, तो मैं इसका मिश्री का पाउडर मैं इसी दूध में डाल दे रही हूँ। तो आप इस तरीके से मिश्री इसमें डाल दीजिए और डाल करके इसे आप मिक्स करिए। अब ये जो मैंने आपको दूध बताया है, ये ड्रिंक बताया है, एक कप बताया है। अगर आप थोड़ा ज़्यादा पी सकें तो आप इस तरीके से एक गिलास ड्रिंक यानी कि एक गिलास दूध तैयार कर सकते हैं और इसको आप सेवन कर सकते हैं। आप देखना आपके घुटने का दर्द, कमर का दर्द, जोड़ों का दर्द, मांसपेशियों का दर्द छू मंतर हो जाएगा दोस्तों। आप मुझे खुद ही कमेंट करके धन्यवाद बोलोगे। अब आप इस दूध का सेवन कब करेंगे? आप इस दूध का सेवन करेंगे रात में सोने से पहले। आपको रोज नियम से लगातार पंद्रह दिन तक इस दूध का सेवन करना है रात में सोने से पहले। और इस दूध को आपको पीना है गुनगुना गुनगुना, थोड़ा सा गुनगुने से ज़्यादा गुनगुना आप इसको पीजिएगा, सिप सिप करके धीरे धीरे आप पीजिएगा। आप देखना, आप जैसे ही इसको पिएंगे रात में, आपको सुबह ही इसका रिजल्ट दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से लगातार इसका सेवन करिए और आप अपने हर तरीके के दर्दों को बाय बाय बोलिए। तो दोस्तों, आपके शरीर में इस दूध को पीने से चुस्ती आएगी, फुर्ती आएगी, साथ ही साथ कैल्शियम की कमी पूरी होगी और आप अपने आप को मात्र 25 साल का महसूस करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें दोस्तों।